Everybody, this is Shadab Lucky and welcome back to my channel with another video. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग होनेस्टा में गाइस अपने स्टोरी को टाइमर के साथ लगा सकते हो गाइस विथ राउंड एज, ठीक है। सो गाइस, आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था, भाई आप टाइमर के बारे में नहीं बताते हो, टाइमर के बारे में नहीं बताते हो, ठीक है। सो फाइनली आज के इसी वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग टाइमर के साथ अपने स्टोरी को लगा सकते हो बिल्कुल iOS के तरह गाइस, ठीक है, अपने एंड्रॉयड फ़ोन में होनेस्टा के अंदर गाइस, ठीक है। सो प्लीज़ यार वीडियो को इन तक देखना, वीडियो को स्किप मत करना। सो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपके फ़ोन में जो होनेस्टा है गाइस उसको सबसे पहले आपको डिलीट करना पड़ेगा गाइस। जी बिल्कुल सही सुन रहे हो गाइस, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के होनेस्टा को डिलीट करना होगा, ठीक है। एंड मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गाइस एक होनेस्टा का लिंक दे दिया हूँ, ठीक है। आपको उसी होनेस्टा को डाउनलोड करना पड़ेगा सिंपल, ठीक है। तो आपको उसी होनेस्टा को डाउनलोड कर लेना, बट ध्यान रहे उससे पहले आपको पहले वाले को आपको डिलीट करना है, then वो आपका इंस्टॉल या फिर डाउनलोड होगा गाइस, ठीक है। तो ध्यान रहे पहले आपको डिलीट करना है। Then जैसे ही आप लोग डाउनलोड कर लेते हो, ठीक है, डाउनलोड करना होगा आपको ऊपर यहाँ पे मैजिक बटन पे टैप करना पड़ेगा। जैसे ही टैप करते हो गाइस, टैप करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है एडवांस ऑप्शन, आपको सिंपली वहीं पे टैप करना पड़ेगा। एंड जैसे आप वहाँ पे टैप करते हो, टैप करने के बाद गाइस यहाँ ऊपर में आपको सर्च करना पड़ेगा एंड वहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा गाइस डेवलपर ऑप्शंस, ठीक है। जैसे आप डेवलपर ऑप्शंस लिखते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शंस आ जाता है। सिंपली आपको पहला वाला ऑप्शंस को मतलब इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद ऐप को आपको रीस्टार्ट करना है। एंड जैसे ही रीस्टार्ट करते हो then फिर आपको ओपन करना पड़ेगा। एंड जैसे ही आप ओपन करते हो एंड उसके बाद आपको यहाँ पे होम बटन पे लॉन्ग प्रेस करनी है गाइस। उसके बाद आपके सामने में गाइस यहाँ पे देख सकते हो डेवलपर पेज ओपन हो गया। Then उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हो मॉडिफाई क्विक एक्सपेरिमेंट पे आपको टैप करना पड़ेगा। एंड जैसे ही आप टैप करते हो then यहाँ पे सर्च वाले सेक्शंस पे जाना है। यहाँ पे आपको सर्च करना पड़ेगा क्लिप्स वीडियो, ठीक है, सॉरी क्लिप्स ब्रांडिंग, ठीक है। आपको यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा क्लिप्स ब्रांडिंग, ठीक है। लिखने के बाद जो भी आपके सामने में ऑप्शंस आता है गाइस, इन सभी ऑप्शंस को आपको एक तरफ से इनेबल कर देना है सभी को, ठीक है। एंड जैसे आप इनेबल कर देते हो then फिर से ऐप को आपको रीस्टार्ट करना पड़ेगा। एंड जैसे ही रीस्टार्ट करते हो then फिर आपको ओपन करना है। एंड ओपन करने के बाद गाइस अब आपको आ जाना अपने रील्स वाले सेक्शंस पे गाइस, ठीक है। तो गाइस मैं आप लोगों को बता दूं, आज की इस वीडियो में सिर्फ हम लोग देख रहे हैं कि कैसे हम लोग अपने रील्स को गाइस विद टाइमर के साथ राउंड एज के साथ होनेस्टा में लगा सकते हैं, ठीक है। सो मैं आज की इसी वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। एंड कोई भी हम लोग एक्स्ट्रा फीचर्स वगैरह के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। एंड मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा जो भी और फीचर्स वगैरह होगा, ठीक है। या, या फिर आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप लोग प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बता देना गाइस, ठीक है। तो उसी हिसाब से हम लोग आते हैं अपने रैंडमली रील्स वाले सेक्शंस पे। एंड जैसे ही रील्स वाले सेक्शंस पे आते हैं तो हम लोग इस रील्स को अपने स्टोरी पे लेके चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही देख सकते हो गाइस, आपको अपने स्टोरी पे लेके चले जाना। लेके आने के बाद गाइस देख सकते हो हमारा ये स्टोरी जो है गाइस वो टाइमर के साथ तो आ चुका है, यहाँ पे जैसे देख सकते हो गाइस, ठीक है। बट हमारा यहाँ ये यहाँ पे राउंड एज स्टोरी नहीं लगा गाइस, ठीक है। अब बहुत कोई बोलेंगे भाई कि आप बोल रहे हो कि मतलब लेटेस्ट वर्जन में नहीं बताए आप मतलब टाइमर के साथ। तो गाइस पहले क्या होता था कि टाइमर में हम लोग पीएनजी ऐड कर लेते थे टाइमर वाला, बट अभी जो है पीएनजी सही से वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। एंड अब आप लोग कोई सा भी वर्जन होनेस्टा यूज़ करो गाइस, उसमें आपको राउंड एज लगाने के लिए पीएनजीज को ऐड करना पड़ता है, जो हमारा राउंड एज पीएनजी होता है, ठीक है। तो आप उससे बेहतर है कि गाइस आप लोग जो वर्जन मैं अभी आपको दिया हूँ, ठीक है, जो अभी मैं जस्ट डाउनलोड करवाया हूँ, आप लोग इसी वर्जन को अच्छे से यूज़ करो गाइस। यहाँ पे स्टोरी आपका बिल्कुल प्रोफेशनल तरह से लगेगा एंड बिल्कुल ही एकदम आईफोन के तरह स्टोरी लगेगा आपको गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो जितने भी सेकंड का रील्स है वो यहाँ पे टाइमर यहाँ पे हमारा काउंटडाउन हो रहा है, देख सकते हो, ठीक है। तो वो टाइमर चलेगा। अब टाइमर तो आ गया, बात कर लेते हैं पीएनजीज मतलब राउंड एज लगाने के लिए। उसके लिए आपको फिर से पीएनजीज ऐड करना पड़ेगा। तो हम लोग स्क्रॉल करते हैं एंड यहाँ पे जैसे ही देख सकते हो गाइस आपको पीएनजीज ऐड करने का ऑप्शंस अभी तो नहीं दिया है, ठीक है। तो आपको फिर क्या करना होगा गाइस, मतलब ऐप को रीस्टार्ट करना पड़ेगा एक बार फिर से। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हो गाइस हम लोगों ने रीस्टार्ट किया, then दूसरे रील्स को हम लोगों ने अपने स्टोरी पे लेके आया, ठीक है। अब हम लोग ऐड पीएनजीज पे ऐड टैप करते हैं तो यहाँ पे जैसे देख सकते हो गाइस ऐड करने का ऑप्शन आ गया। जैसे आप लोग ऐड इमेजेस पे टैप करते हो, टैप करने के बाद यहाँ देख सकते हो काफ़ी सारा पीएनजीज है गाइस, जो मैं आप लोगों को दे भी दिया हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गाइस। तो मैं अभी दोनों चीज़ का पासवर्ड आपको बता दूंगा, तो प्लीज़ आप लोग अभी जस्ट वीडियो में बने रहो, एक बार आप लोग अच्छे से देख लो, then आप लोग फिर ट्राई करना एंड पासवर्ड भी आपको ईजी पता चल जाएगा गाइस। अभी जस्ट मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हो तो काफ़ी सारा है। हम लोग आप लोगों को एग्जाम्पल के तौर पे कोई एक सा लेके दिखा देता हूँ गाइस, कोई एक पीएनजीज को, ठीक है। जैसे देख सकते हो हम लोगों ने इसी पीएनजीज को अच्छे से ऐड कर लेते हैं गाइस, ठीक है। तो ऐड करने के बाद यहाँ पे जैसे देख सकते हो गाइस, एंड जब एडजस्ट ना हो तो आपको पहले अपने अकॉर्डिंग अच्छे से एडजस्ट कर लेना है गाइस, ठीक है। Then आप लोगों को स्टोरी लगाना है, ठीक है। तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है यहाँ पे एडजस्टिंग में गाइस, वो अपने अकॉर्डिंग आप देख लोगे गाइस, ठीक है। जैसे कि देख सकते हो गाइस हम लोगों ने यहाँ पे इस तरह से परफेक्टली ऐड कर लिया एंड ये हमारा बिल्कुल गाइस आईओएस इमोजी मतलब आईओएस स्टोरीज लग रहा है विद टाइमर के साथ, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था गाइस, ठीक है। सो प्लीज़ जाइए आप लोग को जो मैंने बताया उसी तरीके से आप लोगों को डाउनलोड कर लेना, पहले इंस्टॉल करना फिर डाउनलोड करना। एंड आप बात कर लेते हैं पीएनजीज एंड मतलब एपीके का जो पासवर्ड है गाइस होनेस्टा का, वो आपका डबल जीरो पासवर्ड है, जाइए डाउनलोड कीजिए एंड जैसे मैंने आपको बताया गाइस उसी तरीके से आप लोग यूज़ कीजिए गाइस, ठीक है। इससे रिलेटेड कोई भी डाउट एंड कन्फ्यूजन है गाइस तो प्लीज़ आप लोग कमेंट में बता सकते हो। टिल then guys मिलते हैं नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही and thanks for watching my video guys.